Hello members, welcome back to own channel stock market funda में। अब देखो यहाँ पे आज का पार्ट टू इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि हम लोग बहुत सारे स्टॉक के रिजल्ट डिस्कस करने वाले हैं। बजट से पहले क्या कोई स्टॉक लेना चाहिए कि नहीं वो डिस्कस करेंगे एंड आप लोगों की क्वेरीज। देखो आज आप लोगों की क्वेरीज थोड़ी कम लगी क्योंकि रिजल्ट बहुत ज्यादा है, बहुत सारे स्टॉक्स ऑलरेडी यहाँ पे आ चुके होंगे, ठीक है। तो हम लोग इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करने वाले हैं, क्लियर। चलिए यहाँ पे आज का वीडियो शुरू कर लेते हैं। अब देखो शॉर्ट एंड स्वीट में आपको सिर्फ ये बता देता हूं कि मार्केट जा तो सकता है ऊपर, लेकिन स्लो एंड स्टेडीली मर मर के जा सकता है। क्यों? क्योंकि एफआई की खरीदारी नहीं है। 200 करोड़ का एफआई का बिकवाली है, बहुत छोटी बिकवाली है, लेकिन still FI on a selling mode, ठीक है। अब ये कोई भी रीजन हो सकते हैं, मे बी बजट हो, मे बी inflation हो, मे बी रिसेशन हो, जो भी हो, एफआई की सेलिंग है और इसकी वजह से आपके मिड कैप्स पीट रहे हैं, ठीक है। आप कोई भी ले लो, जीएसडब्ल्यू एनर्जी, फाइन ऑर्गेनिक या इंडिया सीमेंट, फलाना ढिमकाना, बहुत सारे स्टॉक्स हैं, क्लियर। अब देखो फटाफट रिजल्ट डिस्कस करते हैं, बहुत सारे आए हैं। Khaitan chemical, one of the worst ever result Khaitan chemical के। अब ये देखो एक्सपेक्टेशन नहीं था, क्लियर कट, ठीक है। लास्ट ईयर 45 करोड़, सितंबर 31 करोड़, अब दिसंबर 13 करोड़, मतलब पता नहीं कहां पे जाके ये रुकेगा, ठीक है। मतलब इतने वर्स्ट रिजल्ट आए हैं। ओके, अब देखो एक बार स्टॉक देख लेते हैं। स्टॉक टोटली साइडवेज है। मान लो आपने अभी एवरेज किया है, जस्ट सुनो ध्यान से। अभी देखो मार्केट में कहना मुश्किल हो जाता है क्योंकि वर्स्ट रिजल्ट पता नहीं क्यों आते हैं ऐसे। बैंकिंग स्टॉक के अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं, आईटी स्टॉक्स के काफ़ी अच्छे नंबर्स आ रहे हैं, लेकिन केमिकल सेक्टर में पता नहीं क्या पिटा हुआ है। अगर कोई केमिकल सेक्टर का स्टॉक्स आपके पास है एंड प्रॉफिट में है तो प्रॉफिट बुक करना मैं तो सिंपल सजेशन करूंगा, ठीक है, क्योंकि केमिकल सेक्टर के रिजल्ट बहुत बेकार आ रहे हैं। तो थोड़ा be cautious, be careful short term के लिए। लॉन्ग टर्म के लिए कोई बुरा स्टॉक नहीं है, Khaitan chemical, Deepak nitrite, Deepak fertiliser, कोई भी बीसी स्टॉक्स, लेकिन अभी के लिए पिटाई खराब है। अब अगर मान लो आज किसी ने एवरेज किया है या करंट लेवल के आसपास, कल भले ही ये ऊपर जाए या नीचे जाए, एग्जिट कर लेना एवरेज की क्वांटिटी, जस्ट मान लो आपने 100 क्वांटिटी एवरेज की, तब मेरे हिसाब से एज पर माई व्यू, ठीक है। देखो हमेशा मैं इस वीडियो में मेरा पर्सनल व्यू रखता हूं क्योंकि मुझे लगता है कि ये स्टॉक्स इतने गिर सकते हैं। ओके, अब हो क्या सकता है समझो, स्टॉक अभी मेरे हिसाब से तो कोई चांस नहीं दिखाई दे रहा यहाँ से बड़ी वो अप ट्रेंड चलने में, ठीक है। कुछ मार्केट में टेक एक्विजिशन हुआ तो जा सकता है। तो अभी के लिए अगर है ऊपर के लेवल से तो होल्ड करना, एवरेज नहीं करना, let the stock take supports, ठीक है, स्टॉक को सपोर्ट लेने दो, उसके बाद हम लोग डिसाइड करेंगे कि स्टॉक में करना क्या चाहिए, ठीक है। एक चांस ये भी हो सकता है कि स्टॉक ऑलरेडी काफी पिट चुका है तो शायद बड़ा क्रैश ना हो, ठीक है, वापस पुल बैक करेगा तो बड़ा क्रैश के चांसेस मेरे हिसाब से कम है। लेकिन GLAND PHARMA, देखो further bad result, pharma sector के रिजल्ट बेकार है। आ, ये जो कंपनी ग्रो कर रही थी ना, मतलब इसके हिसाब से ये रिजल्ट बेकार है, स्टेबल है लेकिन बेकार रिजल्ट है। अब देखो अभी अगर एवरेज किया तो एवरेज एग्जिट कर लेना, अभी फ्रेश बाय भी मत करना, एवरेज भी मत करना, लेकिन ये स्टॉक सोने की खान बन सकता है, ये ध्यान में रखना। अभी के लिए वेट एंड वॉच करना, no fresh buy, no average, let that stock take support, ठीक है। एक बार स्टॉक को सपोर्ट लेने दो, बाउंस करने दो, एक रेंज में घूमने दो, ठीक है। आप ये समझो कम से कम एक दो महीना एक रेंज में घूमता है, उसको बोलते हैं स्टॉक को सपोर्ट लेना। अगर ये नहीं घूम रहा है इसका मीनिंग है स्टॉक में वीकनेस है, और ये वीकनेस और बनी रह सकती है, ये स्टॉक हजार तक भी जा सकता है, ठीक है। तो अगर कॉस्ट टू कॉस्ट है तो वेट, एग्जिट कर लेना। अगर आप प्रॉफिट में है, प्रॉफिट तो पॉसिबल है ही नहीं, ठीक है। अगर आपने ऊपर से लिया है तो देखो एक बात समझो, स्टॉक्स आ, ये लो या कचरा कोई स्टॉक लो, ठीक है। इवन आप मान लो यहाँ पे सुजलॉन लिया हो ना तो भी आप प्रॉफिट में एग्जिट कर पाओगे, लेकिन कब? सही जगह पे एवरेज इंपॉर्टेंट है। फंड्स आपके पास आज नहीं तो कल आएँगे, कल नहीं तो परसों आएँगे, लेकिन सही टाइम पे एवरेज करोगे तो पैरा केवल जैसे भी प्रॉफिट करते हैं, ठीक है। अभी के लिए नो एवरेज, ये स्टॉक को अच्छे लेवल पे हम लोग ऐड करेंगे। पूनावाला फिनकॉर्प बेस्ट एवर नंबर, बहुत ही फाड़ू नंबर है, ठीक है। फिफ्टी परसेंट से ऑपरेटिंग प्रॉफिट जंप किया है। क्वेश्चन आता है सर क्या इसको ले? नहीं, सुनो ध्यान से, आईसीआईसीआई बैंक के फाड़ू नंबर थे आज, ठीक है ना, थे ना फाड़ू नंबर, लेकिन इस बंदे ने क्या किया देखो, ठीक है ना, मतलब ना ऊपर गया ना नीचे गया, तो काई का फाड़ू नंबर। इवन बैंक निफ्टी यहाँ पे आधा परसेंट ऊपर था, ये तो आधा परसेंट भी नहीं है, ठीक है, तो काई के फाड़ू नंबर। तो आप ये समझो बैंकिंग स्टॉक्स नहीं बिहेव करे जैसे बिहेव करना चाहिए था। ओके, ऐसा लग रहा है बैंक निफ्टी का टॉप बन चुका है या बैंकिंग स्टॉक्स का बन चुका है। चांसेस है कि मिड कैप्स ऊपर जा सकते हैं, लेकिन एफआई की खरीदारी है नहीं तो वो पीटे हुए हैं। तो पूनावाला एक बार डिस्कस कर लेते हैं, पूनावाला में क्या करना है। देखो पूनावाला में मेरी सबसे आपको मैं एक सिंपल सजेशन करता हूं, ठीक है, क्लियर कट मेरे हिसाब से प्रॉफिट बुकिंग हो सकती है, भले ऊपर जाए, मेरे हिसाब से तो चांसेस बड़े ऊपर जाने के है ही नहीं, लेकिन अगर जाता है क्लियर कट बुक कर लेना। ये ऐसा स्टॉक है कि अभी आपको होल्ड नहीं करना चाहिए, ठीक है, ये ऐसा स्टॉक है कि आपको अभी होल्ड नहीं करना चाहिए। मेरे हिसाब से यहाँ से आपको एग्जिट करने का सोचना एज सुन एज पॉसिबल, क्योंकि अभी ये गिरने की मेरे हिसाब से पूरी पॉसिबिलिटी रखता है, ठीक है। रिजल्ट पॉजिटिव है तो आपको एग्जिट करने का चांस मिलेगा, ये ध्यान में रखना, ठीक है। और गिरेगा फाड़ू गिरेगा, ट्राइडेंट गिरा था ना, अगर नहीं विश्वास है ट्राइडेंट देख लेना वैसा। ओके, देखो मेरा गिरने में मतलब स्टॉक्स जो गिरते हैं ना उसको पकड़ने में मेरा ट्रैक रिकॉर्ड स्ट्रांग है, ठीक है। मतलब बोलते हैं ना कि गिरता है तो वो गिरता ही है। ओके, तो थोड़ा माइंड में रखना कि अगर बोला कि वही वर्स्ट गिरेगा मतलब गिरेगा।
जिंदाल स्टेनलेस अब भाई बहुत ही बेकार नंबर है। ईयर टू ईयर बेसिस पे 800 करोड़ का प्रॉफिट 500 हो चुका है। देखो प्रॉफिट में है ना आप लोग तो मेरे हिसाब से निकल जाओ, क्योंकि ये स्टॉक अभी रिसेंटली काफी बड़ा मूव किया था, ठीक है। जिंदाल हेजार हो गया, जिंदाल स्टेनलेस हो गया, दोनों दोनों ने काफी अच्छा मूव किया था। क्लियर कट एग्जिट कर लेना, टॉप पेट चल रहा है, एग्जिट कर लेना, एक दो परसेंट लॉस हो बुक कर लेना, ठीक है। स्टॉक मेरे हिसाब से यहां से प्रॉफिट बुकिंग होनी चाहिए, ये स्टॉक गिरना चाहिए, ओके, तो बेटर है एग्जिट कर लेना। AXIS BANK देखो ऊपर जाए तो भी एग्जिट कर लेना, ठीक है। AXIS BANK नंबर पॉजिटिव है, लेकिन मेरे हिसाब से ज्यादा मोमेंटम नहीं करेगा, तो उसको अवॉइड करना चाहिए। 47% का जंप है, लेकिन बैंक निफ्टी को खींचने की कोशिश नहीं करना, तो कोई इश्यूज है नहीं, अवॉइड कर सकते हैं। एक स्टॉक इसको फोकस रखेगा शेयर इंडिया को, ठीक है, मैं बहुत टाइम से इसको ट्रेस कर रहा हूं। 69 का प्रॉफिट बढ़ के 109, उसके बाद अभी लेटेस्ट 140, यानी कि 100% का ईयर टू ईयर बेसिस पे प्रॉफिट जंप, ठीक है। ये स्टॉक वन मिनट मेंबर सी देखो, ये स्टॉक अगर आप देखोगे तो अपने टॉप के पास ही चल रहा है। तो पहले ये बोलूंगा कि स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए मत लेना, trading purpose, only trading purpose, ठीक है। स्टॉक की मोमेंटम पॉजिटिव है, अगर ये आज का हाई क्रॉस करता है बारह सौ बहत्तर, तो ये स्टॉक तेरह सौ, तेरह सौ तीस, चालीस तक जा सकता है, तो इसको फोकस करना। नंबर ड्यूरिंग द मार्केट आ चुके थे, स्टॉक अगर सस्टेन किया तो अच्छी मोमेंटम कर सकते हैं, लेकिन not for the long term. Already भाग चुका है इसकी वजह से भाई, भागा हुआ स्टॉक है। राउट मोबाइल देखो, इसके नंबर बहुत फाड़ू है, 61 करोड़ का प्रॉफिट 125 करोड़ राउट मोबाइल, ठीक है। इसको यहां पे देख लेते हैं, देखो स्टॉक काफी पिटा है। अब मेरे हिसाब से नंबर सेम है या एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं। सी मेंबर्स देखो नंबर पॉजिटिव है, स्टॉक काफी अंडर वैल्यूड हो चुका है, पहले ओवर वैल्यूड था, अब ये स्टॉक लिमिट में आ चुका है। मेरी हिसाब से आपको राउट मोबाइल को लॉन्ग टर्म के लिए अभी देखना चाहिए, ठीक है। देखो स्टॉक फॉल भी कर ले, आप ऐसा मत समझिए कि इसको इंट्राडे बाइंग साइड पे करेंगे, नहीं, अगर स्टॉक फॉल भी कर लेता है तो भी पैनिक मत करना, ठीक है। इसको ऐड करने का सोचना। और one of the best level है स्टॉक का, 1000 से 800 का लेवल, ये लेवल पे फ्यूचर पे मिले मेरे हिसाब से लॉन्ग टर्म 1 2 3 साल के लिए फाड़ू रिटर्न देके जा सकता है, मतलब अगला एक मल्टी बैगर स्टॉक बन सकता है राउट मोबाइल, फोकस करना। राजरतन ग्लोबल वायर्स बहुत बेकार नंबर है, थर्टी फोर्टी सेवन करोड़ का प्रॉफिट थर्टी एट करोड़। एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं रा, राजरतन, ठीक है, ये वाला स्टॉक है। देखो इस बारे में मुझे क्वेरी आई थी ये स्टॉक की। देखो अगर आप लॉस में हैं तो अभी बेचना मत, मेरे हिसाब से तो नहीं बेचना चाहिए। अगर आप होल्ड कर सकते एक डेढ़ साल अप्रोक्सीमेटली, अभी एवरेज भी नहीं, एग्जिट भी नहीं, स्टॉक को होल्ड किया जा सकता है। स्टॉक मेरे हिसाब से ज़्यादा नीचे नहीं जाना चाहिए, एक रेंज में रहेगा, फिर वहां से ब्रेकआउट कर सकता है, ठीक है। 750 का सपोर्ट है स्टॉक का अभी के लिए।
तो मैं बस ये सभी स्टॉक यहाँ पे न्यूज़ की वजह से फोकस में है। अब सिर्फ दो क्वेरी आज ले लेते हैं। के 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 सर की क्वेरी है sir G I C R E one ninety four पे बाय किया था, फॉल आ रहा है रोज, अब होल्ड करे या सेल। देखो मेरे हिसाब से ये जो जनरल इंश्योरेंस की कैटेगरी है ना, बजट में कुछ हो सकता है, ठीक है। मैं आपको एक सजेशन करता हूँ, मैं वैसे इसको शॉर्ट टर्म स्विंग ट्रेड के लिए लेने वाला हूँ, ऐसा सोच रहा था मैं। आप क्या करो, 171 का स्टॉप लॉस कर दो, यहाँ पे एवरेज कर दो कल, ठीक है, और स्टॉक 185, 186 तक जाए तो प्रॉफिट बुक कर लेना, ठीक है, आपकी एवरेज प्राइस आ जाएगी, ओके। लेकिन अगर 171 ब्रेक करे तो एवरेज क्वांटिटी को एग्जिट कर लेना। मेरे हिसाब से यहाँ पे एक पुल बैक होना चाहिए, बजट या बजट के दौरान ये स्टॉक वापस थोड़ा ऊपर आना चाहिए, ठीक है। लेकिन ऐसा लग रहा है कि स्टॉक पता नहीं जाएगा कि नहीं जाएगा, अभी थोड़ा रिस्की हो जाता है। तो बजट नज़दीक है, स्टॉक चांसेस तो है 170 का स्टॉप लॉस लेके 171 का ट्राई कर सकते हैं, चांसेस है थोड़ा ऊपर जा सकता है। ओके एंड न्यूरेका, देखो दो क्वेरी आगे पीछे हो चुकी है, लेकिन यहाँ पे कवर कर लेते हैं। न्यूरेका सर कवर कर दीजिए न्यूरेका। देखो सर एक ही क्वेरी कवर कर लेते हैं न्यूरेका। वैसे न्यूरेका दो दिन में बड़ी मोमेंटम किया है, ठीक है। सी अब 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 समझो मैं जो बोला हूं वो सुनो ध्यान से, ये इंपॉर्टेंट है। आप ये समझो कि अगर कोई स्टॉक क्रैश करता है, जैसे कि न्यूरेका, ये जो क्रैश आया है, ठीक है ना, ये क्रैश पे जो पुल बैक्स आए हैं ना, आप ये समझो बड़े प्लेयर्स ने एंट्री की है। बट ये मत समझना कि यहां से वर्टिकल जाएगा। इसका मीनिंग है कि स्टॉक का बेस बन चुका है। यस, न्यूरेका का बेस बन चुका है। ये बड़े प्लेयर्स की एंट्री आती है तो बेस बन चुका है। अब पता है क्या होगा, यहां से सुनो ध्यान से, यहां से ऊपर गया, अब कल मैक्सिमम अगर जाएगा तो कल मैक्सिमम जाएगा, फिर नीचे आ जाएगा, फिर यहां पे ऐसे ऐसे करके टाइम पास करेगा कुछ टाइम, यानी कि छह आठ महीने मिनिमम, उसके बाद बड़ी मोमेंटम स्टार्ट कर सकते हैं। तो अभी न्यूरेका का बेस बन चुका है, लेकिन अभी ये कंसोलिडेशन मोड के अंदर एंट्री करेगा और एंट्री करने के लिए थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग भी आ सकती है, तो ये गांठ बांध लेना, ठीक है। As per my view totally, देखो मैं स्टॉक्स को बहुत फॉलो कर रहा हूँ, मतलब पागल हो चुका हूँ मैं, ठीक है ना। सुबह चार बजे पाँच बजे तक पूरा स्टॉक मार्केट को एनालिसिस करता हूँ, ये स्टॉक क्यों गिरा, कितना गिरा और कितना गिर सकता है, मैं बहुत स्टडी करता हूँ, ठीक है। तो ये क्लियर है कि ये स्टॉक्स ने जो पुल बैक किया है वो सिर्फ एंड सिर्फ बड़े प्लेयर्स की एंट्री है, वो भी लॉन्ग टर्म के लिए, not for the short term, ठीक है। अब प्रॉफिट बुकिंग भी आ सकती है, ओके। तो मैं बस most of the query sort out कर दिए, फिर हो जाते हैं तो कमेंट कर दीजिएगा, ट्राई करेंगे आंसर करने की। बाकी हमारे वीकली एनालिसिस वाला वीडियो देखते रहेगा और टेलीग्राम में नहीं है। आज बीटीएसटी कॉल दिया था, परसिस्टेंट, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ था। अगर इंटरेस्टेड है ज्वाइन कर सकते हैं। निफ्टी का अगर कुछ एक्स्ट्रा कॉल मिले तो देता रहूंगा, definitely free Telegram channel channel join कर सकते हैं। एंड देखो वीडियो समझ में आ रहे हैं, सब पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करते रहना, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।